अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना कंजूसी मत दिखाना, मुफ्त है, चुपचाप सब्सक्राइब करो। <laughs> थैंक्स।
हेलो दोस्तों, TechnoVishwaJEET के एक और वीडियो में स्वागत है आपका। गाइस यार यहाँ पर Realme 5, 5s and 5i के लिए C.55 का जो अपडेट था उसे किसी बग्स के कारण सस्पेंड कर दिया गया था, जिसके कारण कुछ ही यूज़र्स को अपडेट मिला था और काफ़ी सारे यूज़र्स को ये अपडेट अभी तक नहीं मिला है क्योंकि वो जो वर्जन था उसे सस्पेंड कर दिया गया था। लेकिन आज फाइनली यहाँ पर Realme 5, 5s and 5i के लिए फिर से C.57 के अपडेट को रोल आउट कर दिया गया है। तो इस अपडेट के रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दी जाएगी, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए आज के मज़ेदार वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ नया हमें इस अपडेट में दिखने को मिलता है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा Realme 5, 5s and 5i का सितंबर का न्यू अपडेट। और गाइस बात करें इस अपडेट के वर्जन और साइज़ के बारे में, तो यहाँ पर पहले ही मैंने आप लोगों को बता दिया था कि इस अपडेट का जो वर्जन में मिलता है वो मिलता है C.57 का। और गाइस बात करें इस अपडेट के साइज़ के बारे में, तो इस अपडेट का साइज़ हमें मिलता है 205 MB का, यानी कि लगभग 200 MB का ये अपडेट है। और गाइस बात करें इस अपडेट के चेंजेस के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहा इस अपडेट का चेंज लॉग। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस अपडेट में आपको बहुत सारे न्यू चेंजेस एंड फीचर्स आपको दिखने को मिलता है। तो चलिए बात करते हैं इन सारे न्यू चेंजेस एंड फीचर्स के बारे में। तो दोस्तों जो सबसे पहले हमें चेंजेस दिखने को मिलता है इस अपडेट में, वो मिलता है सिक्योरिटी में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच अगस्त 2020, यानी कि गाइस इस अपडेट में आपके मोबाइल में मिल जाएगा अगस्त 2020 के लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच का सपोर्ट। हालांकि गाइस ये अभी ओल्ड हो चुका है क्योंकि अभी सितंबर चल रहा है और हमें इस अपडेट में अभी तक सिक्योरिटी पैच अगस्त का ही मिला है। और गाइस उसके बाद जो हमें चेंजेस देखने को मिलता है वो मिलता है रियलमी लैब में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added super night time stand by feature, यानी कि गाइस इस अपडेट में आपके मोबाइल में super night time stand by feature को ऐड कर दिया गया है। और इस फीचर को अगर आप अपने मोबाइल में इनेबल करते हो तो रात में आपकी जो बैटरी ड्रेन होती है उससे आपको राहत दिखने को मिलेगा। और नेक्स्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एडेड स्मूथ स्क्रॉलिंग फीचर। तो फाइनली गाइस इस अपडेट में आपके मोबाइल में स्मूथ स्क्रॉलिंग फीचर को ऐड कर दिया गया है और इस फीचर को इनेबल करके आप अपने मोबाइल में 90 हर्ट्ज डिस्प्ले को एक्सपीरियंस कर सकते हो। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेटिंग में भी बहुत सारे चेंजेस यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added long press to copy IMEI in the status information interface, यानी कि अब आप अपने मोबाइल में IMEI नंबर को डायरेक्टली कॉपी करके कहीं पे भी पेस्ट कर सकते हो। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि optimize the default display of battery percentage, यानी कि गाइस यहाँ पर आपके मोबाइल में जो बैटरी परसेंटेज का डिफॉल्ट डिस्प्ले है उसको भी यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर दिया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर आपको सिस्टम में भी बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added long press to uninstall app directly in the app drawer, यानी कि अगर आप ऐप ड्रॉर में किसी भी ऐप को लॉन्ग प्रेस करते हो तो वहाँ पर आपको अनइंस्टॉल का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। हालांकि गाइज ये फीचर पहले भी अवेलेबल था, बट हो सकता है कि इस फीचर को और भी ऑप्टिमाइज किया गया हो।
और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि fix the issue that the split screen can not be used after enable the third party launchers.
यानी कि जब भी आप अपने मोबाइल में किसी भी थर्ड पार्टी लॉन्चर को यूज़ करते हो तो वहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन प्रॉपरली वर्क नहीं करता था। तो गाइस इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया गया है, यानी कि अब आपके मोबाइल में स्प्लिट स्क्रीन अच्छे से वर्क करेगा। और गाइस उसके बाद यहाँ पर आपको स्टेटस बार में भी बहुत सारे चेंजेस दिखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added independent switch toggle of focus mode. तो गाइस यहाँ पर फाइनली स्टेटस बार में इंडिपेंडेंट स्विच टॉगल फीचर को ऐड कर दिया गया है।
और गाइस उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि added OTG switch toggle to notification panel. तो गाइस यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल में OTG स्विच टॉगल को यहाँ पर ऐड कर दिया गया है, यानी कि अब आप नोटिफिकेशन पैनल से डायरेक्टली OTG को कंट्रोल कर सकते हो। एंड नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि optimize status bar viewing added second display option. तो गाइस यहाँ पर जो स्टेटस बार का व्यूइंग है उसको यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर दिया जाएगा, साथ ही साथ सेकेंड डिस्प्ले ऑप्शन को भी यहाँ पर ऐड कर दिया जाएगा।
और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि optimize viewing for system update prompt popup window. तो गाइस यार यहाँ पर जो सिस्टम अपडेट का पॉपअप विंडो आता है उसको भी यहाँ पर ऑप्टिमाइज कर दिया जाएगा। एंड लास्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको कैमरा में चेंजेस दिखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि fix the issue that the preview and video recording interface are dimmed in night scene while using third party application. तो गाइस जब भी आप अपने मोबाइल में किसी भी कैमरा के थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस को यूज करते हो, जैसे कि ओपन कैमरा या फिर जी कैम, तो वहाँ पर आपको वीडियो रिकॉर्डिंग प्रीव्यू में प्रॉब्लम दिखने को मिलता है। तो गाइस इस प्रॉब्लम को यहाँ पर फिक्स कर दिया गया इस अपडेट में, यानी कि अब आपको कोई भी इशू दिखने को नहीं मिलेगा। तो गाइस यही सारी चेंजेस आपको Realme 5 5s and 5i की न्यू अपडेट में दिखने को मिलता है। और हो सकता है ये अपडेट आपको आज शाम तक या फिर कल सुबह से आपको अपने मोबाइल में रिसीव होना स्टार्ट हो जाए। तो आप सभी को थोड़ा सा वेट करना होगा, लगभग दो दिन के अंदर आप सभी यूजर्स को अपडेट अपने मोबाइल में मिल जाएगा। तो होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपको हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।